नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज की जो हॉरर स्टोरी है वो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। 24 तारीख को यानी 24 मार्च को एक Holi इवेंट होने वाला है, कलर कार्निवल्स फेस्ट, जो कि ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है A9Events के द्वारा, जिसमें मैं आ रहा हूँ। तो आप लोग अगर Kangra या Kangra के आसपास से हैं और अगर मुझसे मिलना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं Utsav Palace, जो कि है Kangra में। और साथ ही इंटरेस्टिंग बात यह है कि उस इवेंट में काफ़ी हिमाचल के पॉपुलर क्रिएटर्स और यूट्यूबर्स भी आएंगे और इसमें कुछ लोकल बैंड्स और साथ में very famous singer, Punjabi singer Gurnazar भी परफॉर्म करने आने वाले हैं। तो एक बहुत ही धमाकेदार Holi पार्टी होने वाली है जो कि 24 तारीख को है। Hoping to see you guys there. तो चलिए वापस आते हैं अपनी स्टोरी पे। तो आज की जो स्टोरी है ये मुझे भेजी है दीपक जी ने, जो कि अपना मंडी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। तो ये जो कहानी है ये इनके दादाजी के साथ हुई थी। तो इन्होंने बताया कि अब तो दादाजी को गुजरे 10-12 साल हो गए हैं और ये भी जिन्होंने ये स्टोरी भेजी है ये खुद thirty years, thirty eight years old हैं। तो उन्होंने बताया कि बचपन से ही जैसे हम लोगों को बहुत क्रेज़ होता है ना सबको, खासकर पहाड़ियों को तो ज़्यादा ही होता है कि बाहर बैठ के खाना खुना खा के बुज़ुर्गों के साथ हॉरर स्टोरी सुननी। तो कहते हैं ऐसे ही हम भी मतलब बहुत बचपन में बहुत कहानियाँ सुनते थे अपने दादाजी से और हमें बहुत इंटरेस्ट रहता था कि दादाजी सुनाओ सुनाओ। तो कहते दादा ने बहुत कहानियाँ सुनाते थे, लेकिन मेरे को बड़ा एक डाउट सा रहता था कि ऐसे कुछ भी तो नहीं सुनाते रहते और मतलब हमारा बस ऐसे ही उल्लू काट रहे हैं, मतलब उल्लू नहीं काट रहे सॉरी, <laughs> मतलब उल्लू बना रहे हैं हमें। तो कहते हैं जैसे कुछ स्टोरीज थी जो वो बार बार सुनाते थे और ना वो जब स्टोरी सुनाते थे तो उसमें मतलब कोई भी शब्द का ऊपर नीचे नहीं होता था, एग्जैक्ट जैसे पहले सुना सुनाई हो कभी तो वैसे ही सुनाते थे। तो उनको सुन के लगता था कि नहीं ये बिल्कुल सच्ची कहानी होगी। तो कहते ऐसे ही एक बार उन्होंने एक स्टोरी सुनाई। तो कहते कि मतलब अपनी दादा अपनी उम्र अपने टाइम की ये स्टोरी है दादा की। तो कहते एक बार दादा मतलब जैसे मछलियाँ पकड़ने वगैरह जाते थे तो कहते ना पास में एक खड्ड थी। अब जैसे खड्ड मैंने बहुत स्टोरीज में बताया, खड्ड का बहुत प्रोमिनेंट रोल है मेरी हॉरर स्टोरीज में। खड्ड एक होती है जैसे नदी होती है ना, नदी तो काफ़ी बड़ी होती है, काफ़ी पानी होता है, तो खड्ड is a little मतलब उसका छोटा वाला रूप जिसमें ज़्यादातर पत्थर आपको मिलेंगे, पेबल्स स्टोन्स मिलेंगे और पानी थोड़ा कम होगा कंपेरेटिवली। तो मछलियाँ वगैरह उसमें भी काफ़ी होती हैं। तो कहते वो मछलियाँ पकड़ने जा जाते थे तो उन्होंने ऐसा सुनाया। तो कहते दादा ने बोला कि जैसे मैं मछलियाँ पकड़ने जा रहा था कुछ टाइम से, तो मेरे को ना ज़्यादा मछलियाँ वगैरह मिल नहीं रही थी वहाँ पे, तो मतलब मैं थोड़ा ऐसे हो गया, मतलब दुखी सा हो गया कि इतना मतलब मैं जाता हूँ रोज़ मेहनत करने मछलियों के लिए और मेरे को एक दो मछलियाँ मिलती हैं मतलब हर बार। तो उनका कोई एक फ्रेंड था तो उन्होंने उस दादाजी को बोला कि पास में, कहते थोड़ी सी पास तो नहीं, थोड़ी सी दूरी पे एक और खड्ड है, वहाँ पे मतलब काफ़ी मछलियाँ और वहाँ पे चलते हैं मतलब जाला लेके। तो आजकल तो जैसे मछलियाँ पकड़ते हैं तो वो क्या बोलते हैं यार उसको, रस्सी के आगे हुक लगा के जो भी बोलते हैं उससे पकड़ते हैं। पहले के ज़माने में जाला लगा के पकड़ते थे। हमारी साइड तो आज भी ज़्यादातर जाला वगैरह लगाते हैं, प्रॉपर जो नेट का जाला होता है उससे पकड़ते हैं। तो कहते हैं वैसे ही जाला जो है वो खुद लगाते थे जो फिशरमैन, आपने देखा भी होगा नदियों में ऊपर आपको बोतलें वगैरह तैरती हुई दिखती होंगी, तो वो नीचे जाला लगा होता है उसमें। तो कहते हैं वो दोनों जाला लेके चले गए और वो जो खड्ड थी जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो थोड़ी सी दूर थी, बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं थी। तो कहते हैं हम लोग वहाँ पे गए और अपना जाला वगैरह लग पड़े लगाने। तो कहते मैंने तो लगा दिया फटाफट, और मेरा दोस्त का जो जाला था ना वो थोड़ा मतलब आपस में पहाड़ी में जिसको बोलते हैं पुलच, पुलचना, पुलचना इन द सेंस कि जैसे वो आपस में सारा मिक्सअप हो गया था, तो वो निकाल रहे थे उनको, तो उनको थोड़ा टाइम लग गया। तो कहते मैंने जाला वगैरह लगाया तो उसकी जो रस्सी थी वो मैंने अपने हाथ में बांध ली, क्योंकि कहते मैं बहुत थक गया था और दिन भर मैंने मतलब ये अपने सारे अ, खेत वगैरह का काम किया था, जो हल वगैरह जोतते हैं बैल के साथ, तो कहते वो सब किया था, तो मैं ऑलरेडी बहुत ज़्यादा थका हुआ था। तो मैंने सोचा कि अब जाला तो डाल दिया है, और उसकी रस्सी कहते मैंने अपने हाथ में बांध के और कुछ ढूंढा मैंने कि जिस चीज़ पे मैं बैठ जाऊँ। तो कहते मेरे को एक पत्थर दिखा, तो मैं उस पर मतलब लेट गया, काफ़ी बड़ा पत्थर था वो। तो कहते पत्थर ना थोड़ा गरम गरम भी था, तो मैं वैसे ही थका हुआ था और मुझे ना अचानक से एकदम से नींद लग पड़ी आने, और कहते मैं थोड़ा नींद में चला भी गया। तो थोड़ी देर बाद कहते मेरा ना किसी ने पाँव खींचा नीचे की तरफ। अब कहते अ, मैं तो हल्की नींद में था, तो मैंने नींद में ऐसे बोला, मुझे लगा मेरा दोस्त ही है वही बोल रहा होगा जो साथ आया मेरे कि उठ जाए या जो भी कुछ ऐसा बोल रहा होगा। तो कहते मैंने नींद में बोला कि मत कर, मेरे को सोने दे, और मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, मैंने जाला लगा दिया है और जो रस्सी मैंने हाथ में बांध ली, कुछ होगा तो देख लेंगे बाद में, अभी मेरे को सोने दे, मैं बहुत थक गया हूँ, थोड़ी देर में सो लेता हूँ फिर उठता हूँ। तो कहते ये तीन चार बार हुआ कि किसी ने उनको नीचे की तरफ खींचा, तो वो बार बार यही कि हाँ यही कर रहा होगा, यही कर रहा होगा, तो उन्होंने इग्नोर मारा। तो कहते थोड़ी देर के बाद किसी ने मेरे को कहते इतनी ज़ोर से घसीटा और मुझे रगड़ता हुआ बिल्कुल अलग एक दूसरे किनारे की तरफ ले गया। तो कहते जब मेरी आंख खुली तो जो जाला था, जैसे कि रस्सी हाथ में थी बंधी हुई वो, तो कहते वो जाला भी सारा वहां से निकल के मेरे पाँव के आसपास पहुंच चुका था। वो कहते मेरे को ऐसा दिखा कि एक बहुत ही बड़ी सी चीज़ थी, बहुत ही ज़्यादा बड़ी, और उसने ना अचानक से एकदम पानी में छलांग लगा दी। बस वही दिखा जो भी दिखा और कुछ नहीं समझ आया। कहते दो मिनट तो मेरे को थोड़ा सेंसेस में वापस आने के लिए लगे कि ये मतलब हुआ क्या मेरे साथ। और कहते मैं उस जगह पे पहुंच गया था जहां से एक ना, अब जैसे खड्ड है तो खड्ड में भी ऐसा नहीं कि पानी कम ही होता है, कुछ पॉइंट्स खड्ड में भी ऐसे होते हैं जहां पे पानी बहुत गहरा होता है, अगर आप मतलब डूब सकते हो आराम से, आपकी डेथ हो सकती है। कहते जब मैंने ध्यान दिया तो मैं उस पॉइंट पे पहुंच चुका था कि जो वो गहरे पानी वाला जोन था, मैं बिल्कुल उसके पास खड़ा हुआ था। तो कहते मैं थोड़ा ऐसे हो गया, जब मेरी नज़र मतलब पीछे की तरफ मैंने देखा तो जो मेरा दोस्त था वो करीब मेरे से 200 मीटर दूर था, 100-200 मीटर दूर था।
कहते मैं मतलब ये प्रोसेस ही नहीं कर पा रहा था कि ये हुआ क्या मेरे साथ, इतनी घसीटता हुआ मेरे को कौन लेके आया यहाँ तक। तो कहते मैं थोड़ा डरा भी और लेकिन मैंने ज़्यादा कुछ रिएक्ट नहीं किया और मैंने अपना जाला उठाया और चुपचाप अपने दोस्त के साइड में चला गया और वो वहाँ पे बैठा हुआ था अपने जाले के साथ कुछ कुछ कर रहा था। तो कहते मैंने भी ज़्यादा कुछ बताया नहीं उसको और अपना जाला चुपचाप से दोबारा लग पड़ा डालने और मैंने कुछ नहीं बोला। तो कहते ऐसा पाँच पाँच छः मिनट हो गए, लेकिन ना सडनली ऐसा लगने लगा कि कोई चीज़ है जो मेरे आगे पीछे घूम रही है और ये सिर्फ मुझे नहीं लग रहा था और मेरे दोस्त को भी लग रहा था। और कुछ टाइम बाद वो चीज़ लिटरली फील लग पड़ी होने, पूरी फील लग पड़ी होने और मेरा दोस्त मेरे को लगा देखने, मैं उसको देख रहा हूँ, तो हम दोनों को लग गया था पता कि कोई चीज़ है जो हमारे आगे पीछे घूम रही है यहाँ पे प्रॉपर, मतलब फील भी हो रहा है, आवाज़ भी आ रही है चलने की, लेकिन दिख कुछ नहीं रहा कि ये चीज़ थी क्या। तो अब हुआ क्या, कहते हैं जो मेरा दोस्त था उसको अब तक समझ आ गया था कि मतलब कुछ गलत है यहाँ पे और हमें मतलब निकल जाना चाहिए यहाँ पे। तो कहते इतने में ही वो जो जो भी चीज़ वो घूम रही थी वहाँ पे, पीछे से आवाज़ आती है कि रमेश जालू पकड़ी लेंगे मच्छियाँ तो एक मच्छी मिंजो भी दे आया याद ने। मतलब हिंदी में कि रमेश मछली पकड़ लोगे जब तुम लोग तो एक मछली मेरे को दे के जाना याद से, ऐसा उस चीज़ ने बोला। अब जो जो दादा के साथ दूसरे फ्रेंड थे वो तो मतलब थोड़े इस मामले में सतर्क थे, उन्हें पता था, तो उन्होंने बोला कि सुन अगर ये तेरे को दोबारा आवाज़ देते हैं या हम मुझे किसी को भी देते हैं तो हमने मतलब इसका रिस्पॉन्स नहीं करना आगे से और हमने कुछ नहीं बोलना है और इसकी तरह ज़्यादा ध्यान मत दे और जो जाला है उसको कस के पकड़ के रखिए, मतलब जैसे तूने हाथ में बांधा हुआ है इसको अपने हाथ से अलग मत करिए। और उसने उन्होंने बोला थोड़ी देर बाद कि छोड़ परे जाला जूला इकट्ठे करो और निकल यहाँ से फटाफट चलते हैं। तो कहते हैं हम दोनों ने अपना जाला जूला समेटा वहाँ पे और हम थोड़ा ऊपर तक आगे और सड़क तक पहुँचे। तो कहते तो अब वो जो पीछे था उसकी तो कोई आवाज़ नहीं आ रही थी ना कोई, अब उसकी मतलब चला गया था वो कहीं पे, मतलब कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये हुआ क्या क्या नहीं हुआ। तो कहते हम थोड़े से रिलैक्स हो गए कि ठीक है अब नहीं है जो भी है वहीं पे था। तो कहते जब हम सड़क तक आ गए अब हम रिलैक्स थे तो हम ना अपने घर की तरफ नॉर्मली चलने लग पड़े। तो कहते इतने में हमें फिर लगने लगा कि वो चीज़ फिर हमारे पीछे आ गई है और वो हमारा मतलब पीछा लग पड़ी है करने, तो मतलब फुटस्टेप सुनाई दे रहे थे। तो कहते फिर हम डरे और हम दोनों ने भागना स्टार्ट कर दिया जितनी तेज़ भाग सकते। तो कहते हम जब गांव की बाउंड्री के पास पहुंच गए और एंटर किए तो पीछे से उस चीज़ ने ज़ोर से बोला कि कोई गल नहीं, तुहां नहीं दित्ती ना मच्छी, कोई गल नहीं, मैं भी याद रखगा, अगली बारी तुहां ये गलती करी के दिखने मैं दिखदा तुहां कियां बची आंगे। मतलब कि उसने ये बोला कि कोई बात नहीं, तुमने नहीं दी ना मेरे को मछली आज, कोई बात नहीं, अगली बार तुम आओ मछली पकड़ो और ना दो मछली तो देखता हूँ मैं कि तुम लोग कैसे बच जाते हो। तो उसने ये चीज़ बोली और कहते हम दोनों भागते हुए अब जब गांव की एंट्री में पहुंचे तो घर घूर थोड़े बहुत आगे वहाँ पे, तो हमें थोड़ा मतलब रिलैक्स फील होता, हम दोनों ने एक जगह पे जाके बैठ गए।
और आपस में ऐसे डिस्कस लग पड़े करने की क्या क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो कहते मेरे दोस्त ने मेरे को ये बोला कि आ, ये तो शुक्र मना तेरे हाथ में जो जाले की वो बंधी हुई थी इसलिए मतलब तू बच गया, नहीं तो तू तो पक्का गया था आज, मतलब तेरी मौत थी। तो उसने बोला ऐसा क्यों, मतलब जाले से कैसे बचा मैं, दादाजी ने बोला। तो उनके फ्रेंड ने बताया कि वो जो जाला था, जाले जैसे होता है ना कि उसमें ना मणके जो लगे होते हैं जाले में वो लोहे के होते हैं। तो पहले के टाइम में क्या करते थे कि जैसे भूत प्रेत या जो भी है ये सब चीज़ें कॉमन होती थी, तो वो जो मनके लगे होते थे ना लोहे के, उसको एनर्जाइज करना मतलब अभिमंत्रित करके उनको लगाया जाता था कि ऐसा छलेडा या छलावा या ऐसा कुछ किस्सा किसी के साथ ना हो। तो कहते उनकी वजह से तू बच गया, नहीं तो तेरा बचना बहुत मुश्किल था। तो कहते फिर उसके बाद मतलब हम चले गए घर वगैरह, ठीक है नॉर्मल हो गया। तो कहते अगले दिन सुबह हम दोनों को मतलब एक काम था, लकड़ी का काम कुम भी करते थे साथ में। तो कहते हम एक काम मिला लकड़ी का, तो वो जो लोकेशन थी जहाँ पे इन्हें जाना था वो वहीं से होके निकलना था जहाँ जिस लोकेशन पे इनके साथ ये किस्सा हुआ था। तो कहते हम वहाँ से गए जब, तो कहते मैंने ना बड़े ध्यान से देखने की कोशिश की कि जहाँ पे हम बैठे थे, जहाँ पे भी ये चीज़ हुई, किस्सा हुआ, तो एक्चुअली क्या था वो, हमें क्या पता वो चीज़ अब दिख जाए या मतलब कुछ ऐसा। तो कहते जब मैंने बड़े ध्यान से देखा तो वो जो पत्थर था जहाँ पे मतलब मैं लेटा हुआ था, पत्थर बोल रहे उसके बिल्कुल साथ में वहाँ पे मुर्दे जलाते थे। और वहाँ पे मतलब जिस दिन ये, जिस रात को ये किस्सा इनके साथ हुआ था, दिन में वहाँ पे किसी का शव जलाया था, मतलब किसी की डेथ हुई थी, तो वो पत्थर इसीलिए गरम गरम था थोड़ा और ये उस पर लेट गए थे। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पुराने ज़माने में उस टाइम पे शमशान घाट वगैरह तो कुछ होते नहीं थे, नदी नालों के आसपास जहाँ मतलब थोड़ा सा स्पेस दिखता था वहाँ जला देते थे। फिर ये जैसे खड्ड होती है तो पत्थर पुत्थर कोई दिखा बड़ा या ऐसे ही ओपनली मतलब जला देते थे मुर्दों को। आज भी काफ़ी एरियाज़ में ऐसा होता है, बट स्टिल अब थोड़े शमशान घाट बन गए। तो मतलब ये जो दादाजी थे रात को जिस पत्थर पे सोए हुए थे ये, और इनको बड़ा गर्म लग रहा था और मज़ा आ रहा था कि हाँ अब नींद पड़ रही है अच्छी अच्छी, तो वहाँ पे किसी को जलाया हुआ था उस दिन, किसी की डेथ हो गई थी। तो कहते ये देख के मैं बहुत ज़्यादा डर गया और इनको फिर काफ़ी टाइम तक मतलब पाँच छः दिन तो काफ़ी बुखार रहा। और उसके बाद जब थोड़े नॉर्मल हुए तो कहते मैं और मेरा जो फ्रेंड है हम खुद ही एक चेले तांत्रिक जिसको बोलते हैं तो उसके पास गए और हमने बताया, तो उन्होंने मतलब थोड़ी हमें दी विभूति वगैरह कुछ जंत्र वगैरह, वो हमने डाले पहने उपाय किया। तो मतलब उसके बाद ऐसा कुछ नहीं हुआ, नॉर्मल हो गया। तो ये थी इनकी कहानी। और कहानी का जो टाइटल था, दीपक ने टाइटल में पता क्या लिखा था कहानी के, दा, जब दादाजी को JALBATAALU ने पकड़ा। तो बेसिकली अब JALBATAALU क्या होता है, जल जल पताल भी बोलते हैं, JALBATAAL भी, मतलब जो नदी के किनारे पानी के आसपास ये चीज़ें रहती है ना तो उन्हें JALBATAAL बोलते हैं। मतलब जल मतलब पानी, बताल is a form of भूत घोस्ट। तो JALBATAALU होता है एक तरह से जो आस आसपास मतलब पानी के आसपास रहता है, और जो ये हॉन्टिंग्स होती है ना नदी के किनारे, खड्ड के किनारे, तो ये JALBATAALU बोलते हैं इनको। जरूरी नदी खड्ड के किनारे हो, अगर आपको कोई पॉन्ड दिख रहा है, तालाब दिख रहा है, वो हॉन्टेड है कुछ ऐसा, तो JALBATAALU का केस होता ही। तो ये थी स्टोरी, आई होप आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी, मज़ा आया होगा। और रही बात Holi इवेंट की, तो अगर आप आना चाहते हैं तो आई मोस्ट वेलकम, मैं आपको वहीं पे मिलूंगा। टिल देन टेक केयर, बहुत जल्दी हाजिर हूँगा मैं नई स्टोरी के साथ। Bye bye.